मित्रो एम फ्रेंज मेरा नाम डॉक्टर राणवीर भावा है मैं डॉक्टर आफ नेचर मेडिसीन हूं मैं कुमिपेथी आरवेदा पॉलिस्टिक नूटीशन अमेडिकर हर्बिलिज्म तथा अकुपंच्य प्रैक्टिस करता हूं आज मैं आपके सामने एक नया विश्य परसुत कर रहा हूं जिसको कहते हैं मेमरी प्रॉब्लम स्मर्शक्ति की कमी और उसकी चिकट्सा मेमरी की कमी काफी नौटिस में आ रही है और लोग शक्राट भी कर रहे हैं कि उनकी मेमरी कम हो गई है और कम हो रही है यह उम्र के साथ भी कम होती है और कुछ विमारियों के साथ भी कम हो जाती है जैसे डिमेंशिया और यहां फिर दिमाग में चोट लगने से पर आजकर मुख्य रूप से कोविद 19 के संकर्मन की वज़े से इंट्रक्शन की वज़े से मेमरी लॉस की रिपोर्ट्स आ रही है कोविद की वज़े से मेमरी में कमी साइण्स क्या कहता है वाईरस की दिमाग में चले जाने से इंट्रमेशन दिमाशन हो जाती है ज frei प्रभाव पेशिंटकी कंस्यून प्रता है और Pack-2021 करता है वाईरस के कारण दूसरा बुखार के बाद थकान हो जाती है तथा यह थकान आपकी कांसेंट्रेशन को भवाइद करती है जिसका संबंद मैमरी से हैं अगर आप कांसेंट्रेट नहीं कर सकते हैं तो आपकी आदाश भी कम हो जाती है और सोचने की शक्ति पर भी असर पड़ता है अक्सिजन का लेवल कम हो सकता है और अगर इसकम अक्सिजन का असर मैमरी सेंट्रेश पर पड़ता है या इसमर्ड शक्ति के केंदर पर पड़ता है तो वहां भी इसका प्रभाव दिखाए देगा बिमारी वा डर या हम कहें कि बिमारी का डर वा बैचैनी भी आपकी कागर रवाणंगर क्रवद करती है और इंटर्न है वह ऊपर ब्रभा अबर अशक्ति को कैसे थीक करें इसके लिए हम भू shifting टेंग चरवहायों के बिज़ीट कर सकते हैं यह में हनंवेडीबी डमाऊं का ऐसे में रजकर सकते हैं हमने कन्टाक्ट कर सकते हैं कूसे प्राmetros के हो सकत पोशक तत्मों से पूर्ण संतुलित अइम स्वस्त भोजन भी मेमरी को बढ़ाने में सायक होगा वाइटैमिंस मिन्रल्स घर्णिज वाब बायोचेमिकल्स जैविक पदार्थों कहां भी प्रयोग कर सकते हैं को मित्रों में हुह हो मेदिसिंस शुरू करता हूं इसमें जो है ठानिक्स हैं उनका ओपियों किया जा ए सकती है कमी आई यह वह सकती इसमें पहला जो टिंग्चर है यह इसमें काफी न्यूटिन्स होते हैं यह मस्तिस पर भी असर डालता है और शरीर पर भी असर डालता है अल्फ हल्फ का टिंग्चर की दस से बीस बून दो से तीन बार दिन में ले सकते हैं खाने से पहले हैं खाने के बाद और दूसरा है एविनसे टीवा इसका भी जो टिंग्चर है दस से बीस बून दो से तीन बार आगे हम चलते हैं आश्वगंधा आश्वगंधा का टिंचर है जो उसकी भी दस से बीस बून दो से तीन बार परते दिन खाने से पहले या खाने के बार दी जा सकती हैं काली फॉस 6 एक्स में 5 से 6 गोली 2 से 3 बार दी जा सकती हैं यह भी मस्तिष पर असर डालती है मस्तिष को इंप्रूव करती है मस्तिष की एक्टिविटी को फिर एक आए बायो कैमिक नंबर 24 की 5 गोलिया दो से 3 बार ली जा सकती हैं दिन में और यह चूसले में और इस तरह से आप उसको ले सकते हैं जड़ी बूटियों में हर्स में अश्वगंधा हर्व 200 से 500 मिली गराम 2-3 बार खाने के बार और खाने के साथ पानी के सकते हैं ब्रामुश्व वह गिंको बाइलोबा गिंको बाइलोबा जो 40-60 मिलीग्राम के फॉर्म में कैपसूल में आती है वह भी तीन दो से तीन बार प्रति दिन खाने के बार पानी से ले सकते हैं वह गिंको बाइलोबा का टिंक्चर भी आता है हुमिपर्थी में हर जगे नहीं मिलता साइबेरियन जिंसिंग आती है सौ से दो सो मिलीग्राम के कैपसूल को दो से तीन बार दिन में लिया जा सकता है खाने के साथ योग और आसन में अब हम बात करते हैं इसमें प्रानायाम अनुलो मलो भ्रम्री आज़ी जो हैं जो अक्सिजरेट करते हैं नाडियों को वे काफी अच्छे हो सकते हैं मैने में आसन में शीषासन सर्वांगासन सुरे नमस्कार पह्ष्यमोत आसन किए जाए जिसमें की मारे ब्लड का स्रकूलेशन दिमाग मस्तैश और हैड की तरब जाए अब हम चलते हैं पोशन मींस नूटीशन में पोशक तत्तों से पूर्ण संतुलित वस्वस्थ भोजन भी मेमरी को बढ़ाने में सायक होगा गहरे रंग वाली डार्क कलर सब्सक्राइब को फ़ल का हैं कि संजीओं को पका कर आएं और आफ जो है फ़लों का जूस भी ले सकते हैं अच्छा है तो नेच्छलरिग अग्रोण हों वह जो है और्गैनिक सब्जियां कॉल हों फिश हमें कोलीन होता है मस्तिश में एक नीरेट ठांस्मीटर में बदल जाता है जो मेंद परमुक्त क्वाने में प्रोटीन की कमी न हों दिन में बोजन के साथ प्रोटीन ज़रूर खाएं प्रोटीन में डाले सकते हैं मास मास का सूप पी सकते हैं शेम हैं डालो को अंकृत कर आए खाए पाकर खाने बदाम ते बदाम रोगन इसरे कहते हैं उसको पे सकते हैं और तेल के मारिष की जना सकती है उसका भी पर प्रभाव पर सकता है अब सब्यों है और डालों में आप गी काप्यों कर सकते हैं भी मेमरी बढ़ाता है अंडों के यलो पार्ट में भी जो है को लीन होता है अब बहुत जाद अंडे नहीं खाई एक दो अंडे खाई है तो हटे में जार पांच खा सकते हैं जिपन करता है अब अब भा सकता है तो यह आपको ध्यान देना परेगा आपको वाच अब दो खूलेस्टरोल इंक्रीज वाच अब दोक्तर की सला लें और चक्रालें पर्रीज अब धोक्तर को अब आ aún देखते हैं की पानी का अभी जो अपियोंग हमें अच्हेश्य तरह से करना चाहिए को है दिन में जो है पांच छे साथ आठ ग्लास भी सकते हैं हर दो दो गंटे में पानी पीजिए शुद्ध पानी पीजिए हलका गुलगुना होना चाहिए गुलगुना होना चाहिए या ल्यूक वार्म जिसे कहते हैं जो पानी से शरीर के विश्बार निकल जाएंगे और वह एक और दिए एक चैल्शियम और मंगनीशियम जिंक फास्फोर सेलीनियम इस तरह से जो है वह आठ नोग दस करीब जो मिनरस होते हैं वह आप होने चाहिए एंटी ऑक्सिदेंट्स जो डिजिजिज को रोकते हैं इन में जो है जो बायो कैमिकल्स होते हैं और वाइटमिन्स भी में होता है और में में जिन्क और झालियम एंटी latch का काम करते हैं वाई केमिकल्स में जो है जैसे कि यह आपको फलों से प्राप्त होंगे आमला से प्राप्त होंगे इस तरह की जो फल हैं उन में काफी एंटी एकसिड़न्स होते है यह डी जननेशन को रोकते हैं और कोलीन जिसकी बार जिसके बारे में उपर बताएजा़ जाज सुखा है कोलीन के कैपसुल से मिलते हैं और सुमर्शक्ती को ठीक रखेगा यहां तक मुझे यह बताना था इस बारे में और मेरा नाम डाक्टर रनवीर पावा है मेरा पोर नंबर 306-664-3873 है और मेरी इमेल नीचे बताई गई है लिकी गई है आप मुझे कर सकते हैं और यह जो इंफ्रोमेशन दी जा रही है वह एडूकेशनल परपर्स के लिए है यह टीटमेंट और डागनोसिस के लिए नहीं है इसके लिए कि अगर आपको डागनोसिस कराना है तो आप एक एक सब्सक्राइब करते हैं आपके सवालों के जवाब भी देंगे अब यहां करते हैं इसको बहुत बहुत धन्यवाद थिंक्यू नमस्ती